हेलो एवरीवन, कैसे हो आप सब? और सुबह हो गई है तो मैं सोकर उठ चुकी हूँ। तो रात में मैंने दाल भिगोई थी मगोड़े के लिए तो बस अब दाल धो करके मगोड़े बनाएँगे। और मैंने मेहंदी को भी भिगोया था तो वो भी लगाएँगे। और यहाँ पर दूध आ गया है तो दूध मैं उबलने रख दूँगी। और मैंने घी जो है शाम को छान करके रख लिया है, गरम किया था तो दो दिन से ऐसा ही कढ़ाई में पड़ा था तो मैंने सोचा इसको ना खाली करके रख देते हैं। तो मैंने यहाँ पर ये सारे काम कर लिए हैं, चाय वगैरह भी पी ली है। अब मैं ना फटाफट से लगा लेती हूँ मेहंदी, जो मैंने एक दिन पहले आपको पिछले वीडियो में दिखाया है, मैंने घोल कर रखी थी। कैसे घोली थी मैंने आपको बताया है और उससे पहले मैंने क्या किया है। तो लगाने से पहले मैंने आपने देखा ना, मैंने रीठा आंवला सीकाकाई और ब्रह्मी भृंगराज चुकंदर पाउडर और दही, शहद और थोड़ा सा नारियल तेल, ये सारा कुछ हम मेहंदी में मिला लेंगे। तो या इससे क्या है, जो मेहंदी का टेक्सचर है वो भी अच्छा हो जाएगा और ये सारी चीज़ें हमारी स्कैल्प को बहुत ही फ़ायदा करती हैं। तो तेल इसलिए डालना है, कोई सा भी आप डाल सकते हैं जो भी आप लगाते हो, तो उससे क्या है, जो हमारी स्कैल्प है वो ड्राई नहीं होगी और बालों में भी ड्राइनेस नहीं आएगी। तो यहाँ पर मैं मेहंदी को लगा ले रही हूँ, अच्छे से ना मिक्स कर रही हूँ। और उसके बाद मैं इस बार ना मैंने अपने हाथों से ही मेहंदी लगाई है, क्योंकि ग्लव्स मैंने मंगा नहीं पाए थे। तो लेकिन मैंने एक चीज़ देखी है कि आप मेहंदी हाथों से लगा सकते हैं, उसके बाद जो है और काम जो आप करेंगे ना, बर्तन धोना, कपड़े धोना और ये सब, तो उससे क्या है जो आपके हाथ हैं वो सही हो जाएँगे। और हाथों से लगाने से क्या होता है कि अच्छे से मेहंदी लग जाती है। तो यहाँ पर ये देखिए कितनी कलर आया है मेहंदी में, और मैंने यहाँ पर लगा ली है। उसके बाद मेरी जो सावर कैप है वो नहीं मिल रही थी, तो मैंने यहाँ पर पन्नी को ही एज ए सावर कैप अच्छे से लगा लिया है। ये देखिए, उसके बाद अब हम क्या करेंगे, जो दूध आया था वो मैंने उबलने रख दिया है और एक साइड बन रहे हैं मंगोड़े। तो यहाँ पर हस्बैंड जो है भोग के निकाल देंगे और उसके बाद हम सेंक लेंगे। तो यहाँ पर हम और हस्बैंड मगोड़े और चाय पी रहे हैं और मैंने बालों में मेहंदी लगा ली है। और ये मैं दिखा रही हूँ आपको जो कप को ढकते हैं ना, तो वो है बहुत ही सुंदर सी। ये मैंने अपने यहाँ नुमाइश लगी हुई थी वहाँ से ली है। और उसके बाद मैंने हेयर वॉश कर लिया था। तीन घंटे के बाद इस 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 बार मैंने हेयर वॉश किया है। तो थोड़ी सी सर्दी लग रही थी तो मैं छत पे आ गई थी कपड़े लेकर, तो मैंने थोड़ी देर ना धूप ली है। और ये देख सकते हैं आप, जो भी ग्रे बाल थे मेरे एक आध, तो वो सारे जो है सही हो गए हैं। तो इस तरीके से, और मैंने ढेर सारा लगा लिया है मस्टर्ड ऑयल।
जो कि हमारे मसाज जो है ना मतलब मेहंदी के बाद आप जो है ऑयलिंग ज़रूर किया करिए। उसके बाद अब मैं बैठी हूँ खाने के लिए, क्योंकि हस्बैंड भी आ गए थे तो उनको भी दे दिया था। और अब मैं खाने के लिए बैठी हूँ। खाना खाने के बाद मैं आ गई हूँ अपने रूम में और ये देखिए ढेर सारा तेल लगा लिया है मैंने, क्योंकि बहुत ही ज़रूरी रहता है। और उसके बाद मैं अपने रूम में पहुँच गई थी, आराम किया था मैंने, थोड़ी सी ना आलस सा चढ़ रहा था और हेयर वॉश किया था तो थोड़ी छींकें भी आ रही थी। तो अब यहाँ पर ना कुछ मीठा खाने का मन हो रहा था, बेटी का भी और मेरा भी। तो मैं उठी फटाफट से, मैं किचन में आई तो मैंने देखा ड्राई फ्रूट भी रखे हैं और गरी भी रखी है, क्या बोलते सारी कुछ चीज़ें हैं। तो मैंने सोचा चलिए ड्राई फ्रूट के लड्डू बनाए जाएँ। तो इस बार मैंने कोई नई थोड़ी नई ट्रिक से बनाए हुए हैं। वैसे मैं केवल ड्राई फ्रूट के हमेशा ही बनाती हूँ, लेकिन इस बार मैंने थोड़ा अलग बनाया है। तो मैं आपको बताऊँ, मैंने यहाँ पर ले लिया है घी और घी मैंने ढेर सारा लिया है। उसके बाद मैंने काजू और बादाम जो है वो भून लिए हैं। ये देखिए काजू और बादाम मेज़रमेंट मैंने एक ही बाउल से कर लिया था। तो इस तरीके से मैंने दोनों फ्राई कर लिए हैं और सभी जो है घी में ही किए हैं। उसके बाद मैंने मखाने को ड्राई मतलब मखाने को भी रोस्ट कर लिया है। इसमें भी मैंने काफ़ी सारा घी डाला है। तो इस तरीके से जो ड्राई फ्रूट वगैरह जो भी आपके पास हो वो आप कर सकते हैं। उसके बाद मैंने जो नारियल कसा हुआ था उसको भी मैंने घी में फ्राई कर लिया है। तो यहाँ पर क्या है, ये देखिए, तो यहाँ पर मैंने नारियल को भी फ्राई कर लिया है। और उसके बाद आ गई थी बेटी, तो क्योंकि उसको जो है लड्डू ये बहुत पसंद है, तो देखो वो पढ़ रही थी और भाग भाग के आ गई, उसे जो खुशबू लगी तो बोली मम्मा क्या बना रही हो? मैंने कहा बेटा लड्डू बना रहे हैं। तो बोली मम्मा काहे के? हमने कहा इस ड्राई फ्रूट के। अरे वाह, उसको बहुत पसंद है। तो यहाँ पर बस थोड़ी सी हेल्प ले रही हूँ मैं इसकी। अब वो आ गई थी एक्चुअली इसलिए, नहीं तो मैं सारा कुछ कर लेती। यहाँ पर अब चाशनी मैं बनाने लगी हूँ, सारी चीज़ें वो ग्राइंड कर रही है, जैसे कि बादाम, काजू और ये सब, तो वो ग्राइंड कर रही है। और यहाँ पर आ गया है बेटा, और बेटे से मैंने कहा थोड़ा सा पानी डालो, क्योंकि ऐसा होता है ना जब कोई भड़बड़ का काम करो, अगर कोई दिख जाता है तो लगता है बेटा पानी दे देना, बेटा ये कर देना। तो यहाँ पर पानी डल गया। अब जो है मैं घोल बना लूँगी चाशनी का। मैंने गुड़ यहाँ पर आज यूज किया है। और उसके बाद मैंने क्या हुआ कि थोड़ा घी ज़्यादा हो गया था, तो उस वजह से ना ये लड्डू बन रहे थे तो घी निचुड़ रहा था, मतलब टपक रहा था। तो मैंने क्या किया, वापस से सारे लड्डुओं को फोड़ लिया है। और अब मैंने इसमें थोड़ा सा आटा जो है फ्राई करके इसमें मिक्स कर लिया है। और थोड़ी सी मुझे चाशनी भी बनानी पड़ी थी, तो वो मैंने रिकॉर्ड नहीं कर पाया, यहीं पर मोबाइल रखा हुआ था टेबल पर। तो क्या था, मुझे जल्दी जल्दी से ये प्रोसेस करना था, नहीं तो ये टाइट हो जाता।
तो मैंने क्या किया, थोड़ा सा आटा कर लिया और उसके बाद थोड़ी सी चाशनी उसमें डाल दी है तो वो सही हो गए हैं। और अब मैं और मेरी बेटी इनको पिंडियों को क्या बोलते हैं, पिंडी बोलते हैं, लड्डू कुछ भी बोल लो, तो इनको जो है बांध लेंगे इस तरीके से। तो बोल रही थी मम्मा अभी भी बहुत घी है, तो मैंने कहा बेटा कोई बात नहीं, ऐसा था ना कि एक्चुअली घर का घी, तो घर का घी जब डालो ना तो ये तो होता नहीं है कि अरे बहुत डल गया। दूसरी बात घर के ही सभी खाएंगे तो ऐसा कुछ इशू नहीं है। और मैन मेरी बेटी खाएगी जो कि इस टाइम बहुत पढ़ाई कर रही है, तो मैंने सोचा चलिए ये बन गए हैं मेरे लड्डू। Okay bye.